नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान कैसा रहेगा संपूर्ण भारत का मौसम और कहां पर कैसी बारिश की संभावना है उसके बारे में आपको जानकारी देंगे। और आने वाले दिनों में बंगाल की खाड़ी में जो सिस्टम तूफान बनने जा रहा है उसका प्रभाव कौन कौन से जिलों में रहेगा, कहाँ पर कैसी बारिश की संभावना है और कितनी बारिश हो सकती है उसके बारे में भी आपको जानकारी देंगे। और उस तूफान का ट्रैक क्या रहेगा, वो किस दिशा में आगे बढ़ेगा उसके बारे में भी आपको सटीक जानकारी दी जाएगी। तो सबसे पहले किसान भाइयों, अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मौसम विभाग की ताज़ा जानकारी और किसान मंडी भाव और किसानों के हित में हम लगातार प्रयास कर रहे हैं कि किसानों को सही जानकारी मिले और समय पर सटीक जानकारी मिले। तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी जरूर करें अगर आपको अच्छा लगे तो। फिलहाल हम बात करेंगे आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान कैसा रहेगा संपूर्ण भारत का मौसम, कहाँ पर कैसी बारिश की संभावना है। फिलहाल अगर हम सबसे पहले मौसमी सिस्टमों की बात करें किसान भाइयों, तो यहाँ पर एक मजबूत सिस्टम बंगाल की खाड़ी के दक्षिण मध्य भागों के आसपास विकसित हो रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो क्लाउड कितना तेज बना हुआ है और यहाँ पर एक निम्न दबाव बना हुआ है। फिलहाल ये निम्न दबाव है, उसके बाद ये डिप्रेशन बनेगा और उसके बाद डीप डिप्रेशन और साइक्लोनिक स्टॉर्म भी बनने की संभावनाएं प्रबल नजर आ रही है। कई राज्यों में इसका असर रहेगा, कई राज्यों में इसकी वजह से काफ़ी अच्छी बारिश की उम्मीद की जा सकती है आने वाले 48 घंटों के दौरान। और ख़ासतौर पर दक्षिण भारत के राज्य और पूर्वोत्तर और कुछ मध्य भारत के राज्यों पर भी इस तूफान की वजह से मौसम बदलेगा। कई जगहों पर हवाओं के झोंके तेज रहेंगे, 30 से 35, कुछ स्थानों पर 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जो भारत के तटीय क्षेत्र हैं यहाँ पर रहने की संभावना है। और ये काफ़ी सशक्त तूफान भी बन सकता है। फिलहाल इसकी अगर हम ट्रैक की बात करें तो ये उड़ीसा के आसपास उड़ीसा के आसपास के क्षेत्रों पर लैंडफॉल कर सकता है और इसका प्रभाव दक्षिण भारत और पूर्वोत्तर भारत के राज्यों पर ज़्यादा रहेगा। मध्य भारत और उत्तर भारत के राज्यों पर कोई विशेष प्रभाव इसका नहीं रहेगा। तो लगातार आपको अपडेट चैनल पर मिलती रहेगी, आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मौसम विभाग की ताज़ा जानकारी चैनल पर मिलेगी। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।